Hello friends, welcome to my channel. Friends, Mrs Kohli की तरफ से प्यार भरा नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब दोस्तों। एक बार मैं फिर हाजिर हूँ एक नई रेसिपी के साथ। आज हम बनाने वाले हैं व्रत वाली सब्जी, यानी कि भंडारे में जो बनाई जाती है ना आलू की सब्जी, वही आज हम अपने घर पर बनाएंगे और झटपट से बनाएंगे। बहुत टेस्टी बनती है, बहुत ही चटपटी बनती है। तो फ्रेंड्स, अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक का बटन जरूर प्रेस कीजिए और मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। तो चलिए फिर देर ना करते हुए स्टार्ट करते हैं। तो फ्लेम ऑन करके रखिए। देखिए मैंने कढ़ाई रख दी है और डाल दिए दो तीन बड़े चम्मच ऑयल। ऑयल हल्का सा गर्म हो गया है। अब हम इसमें डाल रहे हैं हींग। तो दो चुटकी के करीब मैंने इसमें हींग ऐड की है, साथ में आधा चम्मच साबुत जीरा, जिसे हम क्यूमिन सीड्स भी कहते हैं। तो चलिए हल्का सा इसे भी फ्राई कर लेते हैं। फ्राई करने के बाद हमें इसमें क्या ऐड करना है फ्रेंड्स, इसमें हम ऐड करेंगे क्रश किया हुआ जिंजर और ग्रीन चिली। तो मैंने इसे क्रशर में थोड़ा सा क्रश कर लिया है दोनों चीज़ों को। तो एक से डेढ़ चम्मच हम इसमें ऐड कर देंगे इस तरह से, क्योंकि हम इसमें आप जानते ही हैं लहसुन और प्याज का बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं करते, तभी ये व्रत में आसानी से खाई जाती है। तो इसे अच्छा तरीके से हमें भुनना है जब तक इसका कच्चा फ्लेवर बिल्कुल ना ख़त्म हो जाए। अब जैसे ही इसमें कच्चा फ्लेवर ख़त्म होगा, हम इसमें डाल देंगे कुछ मसाले, जिसमें मैंने लिया है नमक, लाल मिर्च, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर और गरम मसाला। तो इन्हें अच्छी तरह से ऑयल में मिक्स कर देंगे। इस तरह से जो सब्ज़ी का कलर है ना, बहुत ही ज़बरदस्त आता है। तो जैसे ही हल्का सा भुन जाए, इसमें हम डाल देंगे हमारी टमाटर की प्यूरी। इसे मतलब कि मैंने चॉपर में ही चॉप कर लिया है और अच्छी तरह से इसे चलाएंगे। सभी मसालों को इसमें अच्छी तरह से मिक्स करना है फ्रेंड्स। अब बारी आती है इन टमाटरों को पकाने की। तो टमाटर हमारे अच्छी तरह से पकने बहुत ज़रूरी है, तब तक जब तक इसका ऑयल सेपरेट ना हो जाए। तो कम से कम छः से सात मिनट लगेंगे। मीडियम फ्लेम पर आप इसे ऊपर से कवर कर दीजिए कढ़ाई को और इसे आराम से पकने देंगे। तो ये देखिए सात आठ मिनट हो चुके हैं, मतलब टमाटर हमारे बहुत अच्छी तरह से पक चुके हैं, ऑयल भी बिल्कुल सेपरेट हो गया है। बस अब इसे ज़्यादा और हमें भूनने की ज़रूरत नहीं है फ्रेंड्स। खुशबू ज़बरदस्त आ रही है। तो अब मैं डालूंगी इसमें आलू। आलूओं को मैं पहले से ही बॉयल कर चुकी हूँ और उसे हाथों से ही मैंने थोड़ा सा क्रश कर लिया है। तो दिखा देते हैं। अब जितने बड़े थोड़े बड़े पीस होंगे उसको भी छोटा कर देते हैं, ज़्यादा बड़े बड़े पीसीज नहीं चाहिए, मीडियम साइज़ के ही पीसीज चाहिए हमें। तो चाकू से मैंने कट नहीं किया, हाथों से ही इसे मैंने थोड़ा सा क्रश कर दिया है। देख रहे हैं ना आप, इस तरह से करने से क्या होता है कि हमारी जो ग्रेवी है ना बहुत ही अच्छी बन जाती है, थिक बनती है। तो इसे अच्छी तरह से हमें मिक्स करना है इस मसाले में और कम से कम एक मिनट आप इसे हाई फ्लेम पर इसी तरह से भून लीजिए। अगर आलू अच्छी तरह से इस मसाले में भुन जाएंगे ना तो जो हमारी सब्ज़ी का टेस्ट है ना कई गुना बढ़ जाएगा। तो थोड़ा सा इसे भुनने के बाद ही हम इसमें पानी ऐड करेंगे और पानी भी हमें गर्म ऐड करना है, ठंडा पानी हम इसमें ऐड नहीं करेंगे। तो एक मिनट के बाद मैं इसमें गर्म पानी ऐड कर रही हूँ और ग्रेवी आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो थोड़ी सी ये आ, पानी ज़्यादा ही रखिएगा क्योंकि थोड़ा ठंडा होने के बाद ये बिल्कुल गाढ़ी हो जाती है सब्ज़ी। तो देखिए मैंने तो इसमें एक से डेढ़ गिलास पानी ऐड कर दिया है और इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और इसे अच्छी तरह पकने देना है पानी को, यानी कि ग्रेवी को कम से कम सात से आठ मिनट। तो सात से आठ मिनट हो चुके हैं, बहुत अच्छी तरह से हमारी सब्ज़ी तैयार हो चुकी है। ये देखिए कितनी अच्छी लग रही है, देखने में कितनी अच्छी लग रही है और खाने में तो वाकई बहुत टेस्टी बनी है। फ्रेंड्स, इस समय आप इसे और थोड़ा चटपटा बनाना चाहते हैं तो आप इसमें अमचूर का पाउडर डाल सकते हैं, नहीं तो आप इसे जब सर्व करेंगे तो उसमें नींबू का रस भी ऐड कर सकते हैं। तो हमारे ये टमाटर बहुत अच्छी तरह से मैंने चार पाँच टमाटर इसमें ऐड किए हैं, तो ज़्यादा हमें ये इन चीज़ों की ज़रूरत नहीं है। बहुत ही चटपटी हमारी सब्ज़ी बन गई है, ढेर सारा डाल दिया मैंने इसमें हरा धनिया, मुँह में पानी आ रहा है। तो इस तरह से आप अपने घर पर आसानी से बना सकते हैं और झटपट से बन जाती है। बस आपको आलूओं को बॉयल करना है, बाकी टाइम ज़्यादा नहीं लगता है इसे बनाने में। तो देखिए इसकी ग्रेवी देखिए कितनी थिक बनी है, बहुत ही अच्छी बनी है, देखने में ही इतनी टेस्टी लग रही है और खाने में वाकई ही ये बहुत टेस्टी बनती है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। मेरे चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। इसी तरह से अच्छी अच्छी simple simple easy easy videos मैं आपके लिए लेकर आती रहूँगी। तो दोस्तों फिर मिलती हूँ एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।